भोले भंडारी, आज दिनांक 28 नौ 2020 अब हमें ये वीडियो बनाने का हुक्म दिए, दिया गया है। हमारा विषय, अब मैं वीडियो नहीं बनाऊँगा। किसने कहा? शंभू कुमार, नेशनल दस्तक वाले ने। कल दिनांक 27 नौ 2020 का वीडियो। 27 नौ 2020 के वीडियो में उन्होंने बोला किसी बात से निराश होकर, क्रोधित होकर कि मैं अब वीडियो नहीं बनाऊँगा। क्यों नहीं बनाओगे? बनाना ही पड़ेगा भाई साहब। आप किसी घटना से विचलित हो गए, लेकिन क्या करें, यह प्रकृति है, यह कुछ कुछ करती रहती है। आपको वीडियो तो बनाने ही पड़ेंगे। सुनो, आप क्यों नहीं बनाओगे? क्योंकि आप नाराज हो गए, गुस्से में हो गए। यह काम क्या आप अपनी मर्जी से ही करते हैं? देखिए दोस्त, देखिए महापुरुष, हमको ऐसा लगता है कि यह काम अपनी मर्जी से करते हैं और चाहें तो अपनी मर्जी से छोड़ भी देते हैं, लेकिन इसके पीछे एक हिडन साइड भी है, एक ऐसा पक्ष भी है जो हमें पता नहीं चलता कि हमारी मर्जी उसमें नहीं होती। मर्जी तो थोड़ी बहुत होती है, उसमें परमात्मा की इच्छा होती है कि हम ये काम करें और हमसे वह काम करवाया जाता है। इसलिए यदि परमात्मा की इच्छा है कि कोई भी ये काम करे तो उसको करना ही पड़ता है। आप आस्तिक हैं कि नहीं है मुझे पता नहीं। ज़्यादातर लोग बौद्ध धर्म को मानने वाले आस्तिक नहीं होते, अंबेडकर वाले वाले आस्तिक नहीं होते, लेकिन मैं तो आस्तिक हूँ। मैं जगत जननी का उपासक हूँ। मैं परमात्मा से, जगत जननी से बात करता हूँ और आप मेरी बात सुन लो। आपको वीडियो बनाने ही पड़ेंगे। आप कब तक वीडियो बनाओगे? यह सेवा आपको देना ही पड़ेगा। यह सेवा आप जब तक दोगे, जब तक कि वह समय नहीं आ जाता कि ये रिपोर्टर्स, ये पत्रकार आपके पीछे पीछे ही घूमे और आपके वीडियो बनाने लगे।
देख लो। दूसरा, जब तक कि कोई बड़े कैबिनेट मिनिस्टर का पद आपके लिए तैयार नहीं हो जाता, वह आपको संभालना ही पड़ेगा, या कोई और बड़ा काम आपके लिए प्रकृति जगत जननी नहीं दे देती। देखो, मेरे को यही मैसेज कन्वे करने के लिए बोला गया है कि शंभू कुमार जी को आप ये मैसेज कन्वे करो। अब मैं, आप इसको पता नहीं पढ़ेंगे कि देखेंगे कि नहीं देखेंगे, लेकिन मैं तो अपना काम तो कर दूं कि आप जब तक वीडियो बनाइए आपको बनाना ही पड़ेगा। जब तक कि दूसरे लोग पत्रकार आपके पीछे पीछे नहीं फिरे, आपकी वीडियो बनाने के लिए ही, आपके विचार जानने के लिए ही, या फिर कोई सेंट्रल केबिनेट मिनिस्ट्री में आपके लिए अच्छा पद तैयार नहीं हो जाता, या फिर और कोई अच्छा काम प्रकृति आपको नहीं दे देती। भाई साहब, ये तो आपको करना ही पड़ेगा। सारा जर्रा जर्रा कण कण उस परम पिता के आदेश का ही पालन कर रहा है। और इतने निराश मत हो, जल्दी ही बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, क्रांति होने वाला है, होने वाली है, बड़ा अच्छा सूर्योदय होगा। आप जरूर सब्र रखें। बहुत से लाखों लोग सब्र रखे हुए हैं। मजबूरी में समझो या उस परमात्मा का विश्वास करके समझो, बड़ी जल्दी बड़ी जल्दी भारत का अच्छा समय भी आएगा। जय हिंद, जय भारत।